Hello friends, welcome to DMGS classes. This is Seema and NCERT history class six के Chapter 9 को आज डिस्कस करेंगे, जो कि है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत जल्दी कवर हो जाएगा। और इससे पहले जो वीडियोस हमने दो डाले थे वो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के रिक्वेस्ट पर डाले गए थे, बाइलिंगुअल थे, लेकिन उस पर कोई भी रिस्पॉन्स आप लोगों का ज़्यादा नहीं मिला। तो फिर आज से हम लोग फिर हिंदी मीडियम ही कंटिन्यू करेंगे, हिंदी में ही होंगे वीडियोस, ओके। और आगे अगर इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स अगर ज़्यादा संख्या में होंगे तो फिर आगे हम लोग इंग्लिश की अलग से सीरीज़ चला देंगे, ओके। और एक बात और कहना चाहेंगे कि वीडियो को आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हैं। अगर इतनी मेहनत से आपके लिए कोई काम किया जाता है, आपके लिए वीडियो बनाए जाते हैं, अगर यूज़फुल रहते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है तो एक लाइक कर दिया करिए, इसमें आपका कुछ भी नहीं जाएगा। और जितने लोग भी चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ subscribe ज़रूर करें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ओके। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, गाँव की समृद्धि और गाँव की खुशहाली राजाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी, क्योंकि समृद्ध गाँव के बिना राजाओं और उनके राज्यों का बने रहना बहुत मुश्किल था। क्यों? क्योंकि राजा जो थे वो कर किससे वसूलते थे? कृषकों से ही वसूलते थे। और कृषकों से कर वसूलने के लिए ज़रूरी था कि कृषि की पैदावार को बढ़ाया जाए। तो इसी क्रम में उन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण कदम उठाए, जिनमें कृषि के विकास में नए औजार और सिंचाई की जो व्यवस्था थी वो काफ़ी महत्वपूर्ण कदम साबित हुई। ठीक है, सिंचाई के लिए क्या-क्या यूज़ होता था? तो सिंचाई के लिए नहरें बनवाई गई थी, कुएं थे, तालाब बनवाए गए, कृत्रिम जलाशय बनवाए गए। और वहीं औजारों की बात करें तो पत्थरों के औजारों का स्थान अब लोहे के औजारों ने ले लिया, जो कि काफ़ी हद तक पत्थरों के औजारों से ज़्यादा बेहतर थे, जिससे कि कृषि के पैदावार में बढ़ोतरी हुई और राजाओं को ज़्यादा कर मिलना शुरू हुआ। ठीक है, अब लोहे, ये सब संभव किस प्रकार हुआ? लोहे की खोज के बाद। ठीक है, आप जानते हैं कि लोहे की खोज हुई थी उत्तर वैदिक काल में, और लोहे की इस महाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग कब से शुरू हुआ? तो तीन हज़ार साल पहले शुरू हुआ। ठीक है, काल की बात करें तो उत्तर वैदिक काल है और लगभग तीन हज़ार साल पहले लोहे का प्रयोग इस महाद्वीप में शुरू हुआ। महापाषाण कब्रों में लोहे के औजार और हथियार बड़ी संख्या में मिले हैं। जो महापाषाण कब्रें थी वहां पर शवों के साथ-साथ हथियारों को और औजारों को भी साथ में दफनाने के प्रमाण मिले हैं। इसको हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं पिछले चैप्टर्स में। अब बात करें कि गाँवों में कौन लोग रहा करते थे, तो इस उपमहाद्वीप में दक्षिणी और उत्तरी हिस्सों के अधिकांश गांवों में कम से कम तीन तरह के लोग रहते थे। ठीक है, कौन-कौन से? तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को वेल्लला, साधारण हलवाहों को उड़वार, दास, कडेसियर और अदिमाई कहलाते थे। इनको ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बड़े भूस्वामी होते थे उनको वेल्लला कहा जाता था। कहाँ पर? तमिल क्षेत्र में। ओके, जो साधारण हलवाहे, हलवाहे का मतलब होता है कृषक। ओके, जो साधारण कृषक थे उनको उड़वार और दास जो थे उनको कडेसियार या फिर अदिमाई कहा जाता था। ये तीनों नाम जो हैं आपको याद रखने हैं।
और क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। चलिए आगे देखते हैं। देश के उत्तरी हिस्से में गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था, ठीक है। ग्राम का जो प्रधान हुआ करता था वो क्या कहलाता था? ग्राम भोजक कहलाता था। और ये जो ग्राम भोजक का पद था ये अनुवांशिक था, यानी कि एक ही परिवार के लोग अक्सर इस पद पर बने रहते थे, यानी ये अनुवांशिक पद हुआ करता था, ठीक है। और ये ग्राम भोजक जो थे वो बड़े जो भूस्वामी होते थे, जिनको वेल्ला कहा जाता था ना, वही भूस्वामियों को ही ये पद प्रदान किया जाता था साधारणतया। ओके, चलिए, तो राजा जो कर वसूलने का काम इन्हें ही सौंप देते थे और यही जो है कृषकों से, साधारण कृषकों से कर वसूल करके राजा को सौंपा करते थे। ये न्यायाधीश का और कभी-कभी पुलिस का काम भी किया करते थे, यानी इनकी पोजीशन गांव में काफ़ी ऊंची थी, ठीक है। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे जिन्हें गृहपति कहा कहते थे। ओके, जो अलग स्वतंत्र जो कृषक हुआ करते थे उन्हें गृहपति कहा जाता था। और बाकी स्वतंत्र कृषक से क्या मतलब, जिनकी खुद की भूमि है, ठीक है। और दास कौन लोग होते थे, जो कि ये ग्राम प्रधान यानी ग्राम भोजक के भूमि पर ही काम किया करते थे, ठीक। तो ये तो हो गई कृषकों की बात। इसके अलावा गांव में लोहार, कुम्हार, बढ़ई तथा बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी रहते थे। चलिए अब बात करेंगे प्राचीनतम तमिल साहित्य के बारे में, तमिल रचनाओं के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान दीजिएगा। जो तमिल की प्राचीनतम रचनाओं को संगम साहित्य कहते हैं, इनकी रचना करीब 2300 साल पहले की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लेना। तमिल की प्राचीनतम रचनाओं को संगम साहित्य कहते हैं और उनकी रचना कब की गई थी, तो करीब 2300 साल पहले इनकी रचना हुई थी। अच्छा, संगम क्यों कहा जाता है इनको? क्योंकि कवियों के सम्मेलन में इन जो कविता थी उनको संकलन किया गया था, इन रचनाओं का संकलन किया गया था। किसमें? कवियों के सम्मेलन में। और कवियों के सम्मेलन को ही संगम कहा जाता था, इसीलिए इसे पूरे साहित्य को नाम दिया गया संगम साहित्य। चलिए अब बात करेंगे खुदाई के दौरान मिले कुछ सिक्कों के बारे में जो कि इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पुरातत्वविदों को इस युग के हजारों सिक्के मिले हैं। अब इनकी क्या विशेषताएं थी इनको देखेंगे। सबसे पुराने आहत सिक्के थे, ठीक है, जो कि करीब 500 साल चले, ठीक है। आहत सिक्के जो है, यहाँ से प्रश्न आते हैं कि आहत सिक्के क्या होता है, ठीक है। आहत सिक्के चांदी या सोने के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत कर बनाए जाने के कारण इन्हें आहत सिक्के कहा जाता है। आहत कर बनाए जाने का क्या मतलब है, यानी कि उस पर कुछ लिखा नहीं हुआ करता था, मतलब सिक्कों के ऊपर, धातु के ऊपर कुछ भी लिखा नहीं हुआ करता था, बल्कि इन पे जो चिन्ह बनाए जाते थे वो ठप्पे से बनाए जाते थे, ठीक है। यानी कि उसको ठप्पे से बनाए जाने के कारण ही इन सिक्कों को क्या कहा जाने लगा, आहत सिक्के कहा जाने लगा। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट टॉपिक बनता है नगर। अनेक गतिविधियों के केंद्र रहे थे ये नगर, और ऐसे ही नगरों में से एक नाम आता है मथुरा का। तो मथुरा के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। मथुरा 2500 साल से भी ज़्यादा समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख्य रास्तों पर स्थित था। इनमें से एक रास्ता उत्तर पश्चिम से पूरब की ओर था और दूसरा रास्ता उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाला था। ओके, शहर के चारों ओर किलेबंदी थी, इनमें अनेक मंदिर मंदिर थे। मथुरा बेहतरीन मूर्तियां बनाने का केंद्र था। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी, मतलब शहर के चारों ओर ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई थी। ऊंची ऊंची दीवारें बनाने को ही किलेबंदी कहा जाता है। ये सुरक्षा की दृष्टि से किया जाता था। और इस जो मथुरा शहर था, यहाँ पे अनेक मंदिर थे, बेहतरीन मूर्तियाँ यहाँ पर बनाई जाती थी। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर है। ठीक है, बौद्ध विहार और जैन मंदिर भी है। यह कृष्ण भक्ति का भी एक महत्वपूर्ण केंद्र था, ये भी याद रखिए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बनी। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बनी। मथुरा में प्रस्तर खंडों एवं मूर्तियों के अनेक अभिलेख मिले हैं। आमतौर पर जो अभिलेख मिले हैं वो काफ़ी संक्षिप्त हैं और मंदिरों या मठों में जो दान दिया जाता था उसका उल्लेख इन अभिलेखों पर मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे बेरी गाजा की। बेरी गाजा क्या है? जो भरूच है उसका ही यूनानी नाम है बेरी गाजा। ओके, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। भरूच बंदरगाह जो है, भरूच पत्तन जो है, उसी का यूनानी नाम है बेरी गाजा, इसको भी ध्यान रखेंगे। ओके, यहाँ से क्या क्या आयात होता था, निर्यात होता था, ये भी देखते हैं। तो बेरी गाजा में शराब, तांबा, टिन, सीसा, मूंगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्कों का आयात होता था। इसके साथ ही काफ़ी चीज़ें निर्यात भी की जाती थी, जैसे कि हाथी दांत और सूती कपड़ा, रेशम, इत्र और हिमालय की, हिमालय में प्राप्त होने वाली जड़ी बूटियाँ, इस तरह की जो चीज़ें थी वो यहाँ से निर्यात भी की जाती थी। तो याद रखेंगे बेरी गाजा क्या है, भरूच का ही यूनानी नाम है, जो कि एक मुख्यतः क्या है, बंदरगाह है। ओके, नेक्स्ट आपको पढ़ना है अरिकामेडु के बारे में। ठीक है, अरिकामेडु एक जगह है जो कि पुदुचेरी में है इस टाइम। और अरिकामेडु में लगभग 2000 से 1900 साल पहले अरिकामेडु एक पत्तन था। ठीक है, जिस तरह से बेरी गाजा एक पत्तन था, उसी तरीके से अरिकामेडु भी एक पत्तन था। यहाँ से दूर दूर से आए जहाज़ों से सामान उतारे जाते थे और यहाँ ईंटों से बना हुआ एक ढांचा मिला है जो संभवतः गोदाम रहा होगा। ओके, गोदाम होगा जिसमें कि अनाज या कृषि उत्पाद रखे जाते होंगे। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र में क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं जिनमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे। इनमें दोनों तरफ पकड़ने के लिए हत्थे लगे थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। भूमध्य क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र, ये एम्फोरा जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, ये एम्फोरा क्या है ये पूछा गया था एग्जाम में। तो एम्फोरा क्या है, एक पात्र है जिसमें कि शराब और तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे और इसकी खासियत क्या थी कि इनमें दोनों तरफ पकड़ने के लिए हत्थे लगे होते थे। ठीक है, तो एम्फोरा वर्ड को आप लोग याद रखेंगे, पूछते हैं।
नेक्स्ट बात करें, यहाँ एरेटाइन जैसे मोहर लगे चमकदार बर्तन भी मिले हैं। ये भी एक पॉइंट है इंपॉर्टेंट, इसको भी याद रखें। एरेटाइन क्या है? ये भी एक मोहर लगे चमकदार टाइप के बर्तन हैं। इन्हें इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता था। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी याद रखें। और इसे मोहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता था। ओके, चलिए इतने ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इस चैप्टर से रिलेटेड जिनको हमने अभी डिस्कस किया, और इसके अलावा एक भी पॉइंट यहाँ से नहीं छूटा है। क्वेश्चंस आपको इन्हीं पॉइंट्स में से देखने को मिलेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर यूज़फुल लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you soon.